हेलो गाइस वेलकम बेक टो माई चैनल गवर्मेंट जोब और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिसकस करूँगा कि हमारी क्या करेंट अफेर्स की स्ट्रेजी होनी चाहिए ठीके दोस्तों तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज आपको कैसे त्यारी करनी चाहिए करेंट अफेर्स बहुत ही ज्यादा हमारा क्लूशल पार्ट है और एक फेक्ट आप यह जान लो आप में से बहुत से बच्चे होंगा जो फर्स्टाम देने जा रहे होंगे और बहुत से बच्चों का मतलब बहुत अच्छा मोटिवेशन अच्छा बात है लेकि जब पेपर देखोगे ना तो आपको समझ में नहीं आएगा कि पेपर कहां से शुरू करें फिर उसमें यहालत हो जाती है कि मन करता है कि किसी तरह कट-off निकल जा ठीक है तो यहां मैं आपके साथ अपने एक्स्पिरेंस से आपको स्ट्रेजी डिसक ठीक है देखिए सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि अगर आप करेंट फेर का त्यारी कर रहे हो ठीक है तो आप अपना टार्गेट सेट की होगे कि मुझे इस मंद से प्रिपेर करना इस मंद से कंप्लेट करके चलना है लेकिन मैं आपको कहूंगा कि आप जुन जुलाई अगस सेटेंबर अक्टूबर और नमंबर नमंबर 29 तारिक को एकजाम है हमें 28 तारिक तक का यह प्रिपेर करके चलना है ठीक है और सबसे बढ़िया स्ट्रेटेजी यह देखिए अब मैं यह मान के चल रहा हूं कि आपने कुछ त्यारी नहीं किये ठीक है अब ही एकदम बिग्णर वो आप अभी त्यारी करना शुरू कर रहे हो ठीक है तो आपको सबसे पहले दोस्तों यह करना है कि आपको इस समय हे जो आपको करना चाहिए जो अभी का आपका स्ट्रेजी होना चाहिए कि आज 22 अप्त उभार है आपको एक से लेकर 22 तक का आ आ तो मैं आपको यह सर्जेस्ट करूँगा कि आप करेंट बढ़ना ऊपर से शुरू मत करो आप करेंट नेचे से शुरू करो क्योंकि बात यह है कि जो हमारा एक्जाम होता है उसमें recent month के question वह ज्यादा आएगा, तो recent month के prepare करना हमारी लिए ज्यादा benefit होगा, अगर हम जून से करेंगे तो जून जूलाइं अगस्ष्य अक्टूबर बहुत जादा मन्त हो जबहाना तो तो अगर हम नेचे से करेंगे थी से करेंट थेपहर हो में और रिसेट करेंट अफियर पर नाइन चा соглас推स harsh싹 Japanese चांस है दोस्तों जीतना ध्यान दे सकते हो वह सिफ दो सब्जेक्ट पर दो करेंट अफियर और इंग्लिश पर ठीक है और मैं अपने स्विदिन से आपको यह बता दू कि आप कि इतना भी महनत करों देखिए सव में से दस बच्चे तेज होते हैं जो वह पढ़ेंगे तभी उनका अच्छा ही नमर आएगा वह नहीं पढ़ेंगे तभी उनका अच्छा कितना में पढ़ लो एक्जाम में आप उतना ही करके आओगे जितना इट टॉपर करके आएगा क्योंकि उसका टिफिकल्टी लेवल इतना रहता है कि 10 अब 10 नमबर 12 नमबर 13 नमबर से ज्यादा किसी का नहीं आता दोस्तों तो मैं आपको यह सज़श्ट करूँगा कि आप आपको इन दोनों सजेक्ट पर बहुत ही ज्यादा फोकस करना है और इंग्लिस बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है दोस्तों सेलेक्शन में ठीक है तो हमें इंग्लिस भी को भी उतना ही टाइम देना है जितना हमें करेंट अफेर को देना ठीक है तो स्लाइट पर चलते हैं मैंने यहां पर बना रखाए कि हमारी क्या प्रायरटी होनी चाहिए ठीक है अभी देखो ऐसा स्टुडेंट में बात कर रहा हूं कि अभी बहुत ही जादा दिमाग में प्रेशर रहता है कि अरे इतना ज्यादा पीडियाफ है हमने तो हजारों पीडिय अगर आप एक बड़े भाई की सलाल ले लोगे तो फायदा होगा ने तो बहुत से चैनल है कि आप मेरा कोर्स ले लो मेरा कोर्स लो लेकिन मैं आपको एकदम अच्छे से बता रहा हूं कि आगर आप मेरा ये चीज फॉल्व करोगे तो आपको बहुत ही जादा बेनिफिट एद्धी तो अभी हमें सबसे पहले क्या रखना है अभी हमें सबसे पाहले ते पर रखना है bigger अगस्त सेप्र्इम्बर और जूलाई जूलाई अगस्ट सेप्रमधर ये थ्री मन्त का आप banking करेंट पर एक तंब रड़ गर और अगर आप इसमें रट जाओगे तो आपको तीन से चार कोशन यहां से फसेगा, दोस्तों मैं बता रहा हूँ, तीन से चार कोशन में बहुत बार तो हेड़कॉर्टर पूछ लेता है, मैं एक सेपरेट वीडियो लाँगा, जिसमें मैं समाल फाइनेंस बैंक, जितने बैंक है सबका हेड़कॉर्टर आपके साथ डिसकस करूंगा, लेकिन अभी हमारी सबसे पहले प्रियोटी होनी चाहिए, बैंकिंग करेंट अफ़ेर को पढ़ना है, बैंकिंग करेंट अफ़ेर से कोशन आते हैं, जोस्तों लोग स्टेट करेंट अफ़ेर, साइन्स करेंट अफेर, मैं मान के चलता हो कि आप सब लोगों ने अफेर्स क्लाउड या कोई भी सोर्स से पर्चेस किया होगा, ठीक है, तो वहां से आप सिफ सेपरेड बैंकिंग करेंट अफेर्स का पीडियों पाउनलोड करो, अगर अपको बस नहीं है, तो आप बताओ, मैं आपको दे दूगा तो आप कि अपन तो आप दूग आप से लाण पर अपको याजिए प्रवाजर, तो आप से लाइज अपको दोगा होगा टीक है, झार दूसरा जो सबसे इंपोर्टने इपर्टने इस्टे इन नमबर का गोर्मेंट इस्कीमा आता है, दोस्तों, अगर पिछले पांच साल क मैं पिछले पांच साल का अगर आपको बता दू तो जादा से जादा पंदरा पंदरा गॉर्मेंट स्कीम से मैं इसका बहुत ही अच्छा अपने कॉपी में नोट्स मना के रखा हुआ है अगर आप कहा हुए तो मैं इसको आपके साथ शेयर कर दूना तो आप एक गॉर्मेंट स्कीम दोस्तों यह रढ़ जाओं गॉर्मेंट स्कीम मैं वता रहा हुँ कितना भी पढ़ लो अगर आप छे महीने का करेंटर पेर करने जाओगे न तो दो हजार पेज हो जाएंगे और मेरे को कोई गाइड करने वाला नहीं था जो मैंने त्यारी शुरू की थे ठीक है तो मैं चाहता हूँ कि आप आप भी आप मेरे एक्स्वीरियों से सीखो कि मैंने कहां गल्ती की और आप उसको कहां सुधार सकते हो ठीक है तो मेरी अगर आप मानों तो आप गॉर्मेंट स् मैं आपको शेयर कर दूंगा ठीक है तो अगर आप कर चले जाओ गए तो आपको दो से तीन अंबर आ जाएंगे ठीक है और तीसरा मैंने मैंने जो एनलाइस किया इतने काफी सालों में तो वह यह है कि डिफरेंट इंटरनेशनल हेड़कॉर्टर ठीक है तो एसे लोग नहीं पढ़ते हैं और एक्जाम में कोशन यहीं से बनते हैं तो आपको सबसे इंपोर्टेंट प्राइरिटी होना चाहिए वह है डिफरेंट इंटरनेशनल हेड़कॉर्टर को याद करने का ठीक है इसका भी मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा ठीक है और लास्ट है जाते हैं कि आपको उसी ज्यादा फोकॉस करना है लास्ट 3 मंथ मंथ करन अफेस ऩर ठीक है यह मैं । आपका लास्ट कि स्कनर keywords टीरिटर shrug में देगे ग聯बन को या अबश्याद तक लिफरेंबर प्लस सब्टेंबर North Connecticut को तो आपको तो यह तीन मंत का दोस्तों रट के जाना बहुत ही सारी यूटीब चैनल में आपको बताया जाएगा कि जैनुवरी से पढ़ लो जैनुवरी फेर्वरी मार्च अप्रेव माय जून इतना दोस्तों करने कोई जोरत नहीं है आपका लास्ट थ्री मंत को अगर सिंसियरली का स्व needs लोर कर लोगे बहुत हराँ से स्वार करना बहुत मुशकिलली ये लेकिन इतना जाधा यूट्यूब वीडियो के माधिय हम बच्चों को इतना जादा कंफ्यूम्स मेरा कोर्स देलो मेरा कोर्स देलो दोस्तों कोई कोई प्र लेने की जोरत नहीं है अगर आप थिं हमें सिर्फ तूदा पॉइंट पॉइंट नहीं पड़ो गए तो फिर अगले साल फिल त्यारी करोगे कोई वीडियो देखते रहोगे कि कैसे करेंट अफ निकाले तो इसे समय समय जाओ दोस्तों बहुत ही अच्छा मोका है बहुत ही जादा वेकेंसी है ऐसा हर बार इसा वेक सब्सक्राइब करेंगें अगर अगर आप सोच रहोगे कि अरे सर ने तो इतना कम बता दिया है लेकिन दोस्ता अगर आप यहीं त्यारी कर लोगे ना तक वह 10-15 नुबर आपके आ जाएंगे गौर्णनेंट स्कीम से बहुत जादा भार-भार की कोशन भी जा रहे हैं आप अब कितना भी इस डेली करेंट अफेर पढ़ लो कितना रिवीशन कर लो लेकिन वह सब एक्जाम में बहुत कमार है दोस्तों हमें पैटर्न समझना पड़ेगा अब सरकार चाहरे है कि लोग कि बच्चे गवर्मेंट इस स्कीम के बारे में जाने तो गवर्मेंट इस स्कीम के बारे में जाना हमा लें बहुत इस ज़ादा जलिरी ठीक है मैं इसके लिए एक वीडियो बना दुगा सारे गवर्मेंट इसकीम से लेटेट Waiter all a मैं एक इंपोर्टेन आपके जाहता हूं कि किस चीज़ पर एक वीडियो बना ळीमित, बीजल य।i बना रहे तुछ भरालणां सब्सक्रा बार्द करता। कि आप कमेंट में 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 करने बहुत आप किमेंड समॉच्त शाणा हूं कि के कुछ से डिलेटेड वीडियो बनाऊंगा और ले आँगा ठीक है आपके लिए और दो सबस्ते इंपोर्टन चीज मैं चीज सोच रहा हूं कि देखिए आपका इस बाइक लड़ का एक्जाम आने वाला है ठीक है और मैं सोच रहा हूं कि डेली अपने चैनल पर में दो से तीन फ्री मॉक मैंस का और रीजनिंग का आपके साथ शेयर करूं ताकि हम 20 मिनट का देखिए 20 मिनट का यह क्लास रहेगा यह हम इस क्लास रहे है 20 मिनट में रोज कब तरक इक्जाम ने हो जाता है 40-50 स्बॉर्ट पर रीजनिंग का और मैंत का ठीक है तो यह मैं आप प्लीज कमेंट बोक्स में टाइब करो तब मेरे को पदा चलेगा कि आपको क्या चाहिए तो मैं उस हिसाब से अपना नेच्ट वीडियो लेकर आँगा ठीक है तब तक के लिए प्लीज दोस्तों आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक यू